नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेश 28 अप्रेल मंगलवार दुपैर सीकर कोटा और भीलवाडा की खास खबरे कोरोना वाइरस के परकोप के बीच जारी लोगडाउन के बीच एक 80 वर्ष ये बुजूर्ग चूरू के रतंगड कस्पे से पैदल चलकर सीकर की पाटोदा गाउं में पहुँच गया मूल रूप से पाटोदा निवासी भगवान सिंग दो दिन पैदल चलकर पहुँचा था रास्ते में उसे भोजन भी नहीं मिला था बुजूर्ग की सूचना जैसे ही ग्रामिनों को मिली तो तुरंत स्वास्ते विभाग की टीम को जान करी दी DSP CT विरेंदर कुमार शर्मा ने बताया कि लोगड़न के दुरान काफी संख्या में वाहन चालक बिना मास्क के घूम रहे है राजय सरकार की आदेशा नुसार मास्क का मिवार्य किया गया है उन्होंने बताया कि जैपू रेज आईजी ऐसे संगाथिर वैसपी गगंदिप सिंगला के आदेश पर बिना मास्क शहर में घूमने वालों के खिलाफ कारवई की गई उध्योग नगर पुलिस ने दो मुकदमे दर्जकर वहन चालकों के खिलाफ कारवई की सीकर के शेक फुरा निवासी, कमल शर्मा और मेगा शर्मा परेणिय सुत्तर में बंदे दुलहा कमल बुलेट पर पिता के साथ दुलहन को लेने पहुँचा वरमाला के समय दुलहा दुलहन दोनों ने मास्क लगा कर ही एक दूजे को माला पहनाई कन्यादान में दुलहन के पिता ने मास्क और सैनिटाइजर भेंट किये शादे में केवल पाँच लोग ही शामिल हुए लोकडाउन के चलते रात को विदाई के दुरान दुलहा कमल दुलहन मेगा को बाइक पर बठा कर ही रवाना हुआ कोटा में कोरोना संकरमन के बीच एक बेटा करीब दो किलो मीटर तक अपने बिमार पिता को ठेले पर रखकर दोड़ा कर्फ्यू ग्रस तक शेतर होने के कारण एम्बुलेंस नहीं पहुंच पाई MBS अस्पताल पहुंचने पर इलास के लिए एमर्जंसी से OPD तक रोगी को गुमाते रहे इलास में देरी से उनकी आखिर कार मृत्यू होगी मृतक के परीजन अंशु करग ने बताया रामपुरा फतेगडी में रहने वाले 60 वर्षी असतीश अगरवार अस्थमा की बिमारी से पेड़ित थे राजसान सरकार ने कोटा में पढ़ने वाले बच्चों को अपने अपने ग्रह जिलों में भेज दिया है इसी के विरोज में बिहार के चात्रों ने लैंडमार्क सीटी एरिया में परदर्शन किया और बिहार सरकार के खिलाफ नारे बाजी भी कर रहे हैं कोटा की गुमानपुरा थाना पुलिस ने जानलेवा हमला करने के आरोप में तीन जनों को गिरफतार किया है कुमानपुरा थाना दिकारे मनोज सीकरवार ने बताया कि खिख्षमा कलोनी चावनी में रिहान उर्फ कालू और रिजवान पर शिराज तौफिक उर्फ राजा और अर्बास के ने पुराने विवाद के चलते जानलेवा हमला कर दिया था जिसके बाद रिहान और रिजवान ने मोती महराज रोड पर राजा वे अन्या पर फाइरिंग कर दी पुलिस ने मामले में शिराज तौफिक उर्फ राजा और अर्बास तीनों को गिरफतार कर लिया वहीं रिहान वे रिजवान जानलेवा हमले के बाद फिलहाल अस्पता पुलिस्या प्रशाष ने परतिमाओं को अपने कपजे में कर लिया है संभावना है कि लोगडन में जगा जगा नाका बंदी है पकड़े जाने के डर से चोरों ने मूर्तियां फैंक दी हो हलाकि आसपास के थानों पर लोगडन अवदी में परतिमाएं चोरी होने के हिलव निवासि सुशीला पतने घंशाम तिवारी के नाम के थे सुशीला देवी ने बताया कि जिलास्पताल में बेटी से मिलने गई थी पर चोरने सूटके से एक किलो चांदी की कनक्ती आदा तोला सोने के टॉप्स चांदी के छे कड़े पाईजेब की एक जोड़ी दो पांच लीटर हत्कड शराब जप्त की है थाना अधिकारी नरेंदर सिंग ने बताया कि कंजर कोलोनी निवासि 35 वर्षिय सुरेश कुमार कंजर पुतर चरन कंजर एक जरीकेन में हत्कड शराब लेकर जा रहा था पुलिस की गाड़ी को देखकर भाग में लगा पुलिस न सजी जय्टा, हैल च sv जयद लेकर लेकर जनी वर्ष लेकर वाब लेकर भाग में हूंग लेकर Пट्च एकर शराब लेकर भाग में में लेकर शराब त fan विवाuffs